सभी देश वास्यों को आधर पुरवग नवश्खार कोरोना संक्रमन से मुकाबला करते हुए दुनिया को अब चार महेने से ज़्यादा समय बीद गया है इस दोरां तमाम देशों के 42 लाग से ज़्यादा लोग कोरोना से संक्रमित हुए है पौने तीन लाग से ज़्यादा लोगों की दुखत मृत्य हुई है भारत में भी अनेक परिवारों ने अपने स्वजन खोए है मैं सभी के प्रती अपनी संवेदना व्यक्त करता हूँ साथियों एक वायरस ने एक वायरस ने दुनिया को तहस नहस कर दिया है विश्व भर में करोडों जिंदगीयों संकट का सामना कर रही है सारी दुनिया जिंदगी बचाने में एक प्रकार्चे जंग में जुटी है हमने ऐसा संकट न देखा है नहीं सुना है निश्चित तौर पर मानव जाती के लिए ये सब कुछ अकल्पनिया है ये क्राइसिस अभुद्पूर्वा है लेकिन ठकना हारना तूटना बिखरना मानव को मिल्जूर नहीं है सतर्क रहते हुए ऐसी जंग के सभी नियमों का पालन करते हुए अब हमें बचना भी है और आगे बढ़ना भी है आज जब दुनिया संकट में है तब हमें अपना संकल्प और मजबूत करना होगा हमारा संकल्प इस संकट से भी दिराट होगा साथियों हम पिछली सताब्दी से ही लगातार सुनते आये हैं कि 21 सदी हिंदुस्तान की है हमें कोरोना से पहले कि दुनिया को वैशिक व्यवस्थाओं को विस्तार से देखने समझने का मोका मिला है कोरोना संकट के बाद भी दुनिया में जो स्थीत्या बन रही है उसे भी हम दिरंतर देख रहे हैं जब हैं दोनों कालखंडों को भारत के नजरिये से देखते हैं तो लगता है कि 21 सदी भारत की हो यह हमारा सपना ही नहीं यह हम सभी की जिम्मेदारी भी है लेकिन इसका मार्ग क्या हो विश्व की आज की स्थिती हमें सिखाती है कि इसका मार्ग एक ही है आत्म निर्भर भारत हमारे हाँ सास्त्रों में कहां गया है एश्व पन्था यानि यही रास्ता है आत्म निर्भर भारत साथियो एक राष्ट के रूप में आज हम एक बहुत एहम मोड पर खड़े हैं इतनी बड़ी आपदा भारत के लिए एक संकेत लेकर आई है एक संदेश लेकर आई है एक अवसर लेकर आई है मैं कुदाहरण के साथ अपनी बात बताने का प्रयास करता हूँ जब कोरोना संकर शुरू हुआ तब भारत में एक भी PPE कीट नहीं बनती थी N95 मास का भारत में नाम मात्र उत्पादन होता था आज स्थिती ये है कि भारत में ही हर रोज दो लाग PPE और दो लाग N95 मास बनाए जा रहे हैं ये हम इसलिए कर पाए क्योंकि भारत ने आपदा को आउसर में बदल दिया आपदा को आउसर में बदलने की भारत की ये द्रश्टी आत्म निर्भर भारत के हमारे संक्रप के लिए उतनी ही प्रभावी सिद्ध होने वाली है साथियों आज विश्व में आत्म निर्भर सब्द के माएने पूरी तरह बदल गए है ग्लोबल वर्ल में आत्म निर्भरता की डेफिनेशन बदल रही है अर्थ केंद्रित वैश्वी करण बनाम मानव केंद्रित वैश्वी करण की चर्चा आज जोरों पर है विश्व के सामने भारत का मुल्भु चिंतन आशा की किरण नजर आता है भारत की संस्कृति भारत के संस्कार उस आत्मंदिर्भरता की बात करते हैं जिसकी आत्मा वसुधैव कुटुम कंप है विश्व एक परिवार भारत जब आत्मंदिर्भरता की बात करता है तो आत्म केंद्रीत व्यवस्था की वकालत नहीं करता है भारत की आत्म निर्भरता में संसार के सूख, सहयोग और शान्ती की चिंता होती है जो संस्कृती जय जगत में विश्वास रखती हो, जो जीव मात्र का कल्यान चाहती हो, जो पूरे विश्व को परिवार मांती हो, जो अपनी आस्था में माता भुमी ही, पुत्तो अहम पृत्विया, इसकी सोच रखती हो, जो पृत्विय को मा मांती हो, वो संस्कृती, वो भारत भुमी, जब आत्म निर्भर बनती है, तब उससे एक सुखी समृद्ध विश्व की संभावना भी सुनिश्टित होती है, भारत की प्रगती में तो हमेशा विश्व की प्रगती समाहित रही है, भारत के लक्षों का प्रभाव, भारत के कारियों का प्रभाव, विश्व कल्यान पर पड़ता ही है जब भारत खुले में सौच से मुक्त होता है, तो दुनिया की तश्वीर भी बदलती है टीबी हो, कूपोशन हो, पोलियो हो, भारत के अभ्यानों का असर दुनिया पर पड़ता ही है इंटरनेशनल सोलर अलाइंस, ग्लोबल वार्मिंग के खिलाप भारत की दुनिया को सौगात है इंटरनेशनल योगा दिवस की पहल, मानोव जीदवगन को तनाव से मुक्ती दिलाने के लिए भारत का उफार है जिन्दगी और मौत की लड़ाई लड़ रही दुनिया में आज, भारत की दवाईयां एक नई आशा लेकर पहुंचती है इन कदमों से दुनिया भर में भारत की भूरी भूरी प्रसंसा होती है तो स्वाभाविक है, हर भारतियक गर्व करता है दुनिया को विश्वास होने लगा है कि भारत बहुत अच्छा कर सकता है मानो जाती के कल्यान के लिए बहुत कुछ अच्छा दे सकता है सवाल यह है कि आखिर कैसे इस सवाल का भी उत्तर है 130 करोड देश वाजियों का आत्मंदिर भर भारत का संकल्ब साथियों हमारा सदियों का गवरवपुन इतिहास रहा है भारत जब सम्रत्य था सोने की चिडिया कहा जाता था संपन्न था तब सदा विश्व के कल्यान की राह पर ही चला वक्त बदल गया देश गुलामी की जंजीरों में जखर गया है हम विकास के लिए तरस्ते रहे आज फिर भारत विकास की और सफलता पुर्वक कदम बढ़ा रहा है तब भी विश्व कल्यान की राह पर अतल है याद करिए इस सताब्दी की शरुवात के समय वाइटू के संकट आया था भारत के टेक्नलोलोजी एक्सपोर्ट्स ने दुनिया को उस संकट से निकाला था आज हमारे पास साधन है हमारे पास सामर्थ है हमारे पास दुनिया की सबसे बहतरीन टैलेंट है हम बेस्ट प्रोडक्स बनाएंगे अपनी क्वालिटी और बहतर करेंगे सप्लाई चेन को और आधुनिक बनाएंगे ये हम कर सकते हैं और हम जरूर करेंगे साथियों मैंने अपनी आँखों के सामने कच्छ भूकम के वो दिन देखे हैं हर तरफ सिर्फ मलवा ही मलवा सब कुछ द्वस्त हो गया था ऐसा लगता था मानो कच मौत की चादर ओड कर सो गया हो उस परिस्तिती में कोई सोज भी नहीं सकता था कि कभी हालत बदल पाएंगे लेकिन देखते ही देखते कच उठ खड़ा हुआ कच चल पड़ा कच बढ़ चला यही हम भारतियों की संकल परशक्ति है हम ठान लें तो कोई लक्ष अवसंभव नहीं कोई राह मुश्किल नहीं और आज तो चाह भी है राह भी है यह है भारत को आत्म निर्भर बनाना भारत की संकल परशक्ति ऐसी है कि भारत आत्म निर्भर बन सकता है साथ्यों आत्म निर्भर भारत की यह भगवे इमारत पांच पीलर्स पर खड़ी होगी पहला पिलर एकोनोमी एक ऐसी एकोनोमी जो इंक्रिमेंटल चेंज नहीं बलकि कॉंटम जंप लाए दूसरा पिलर इंफास्ट्रक्शर एक ऐसा इंफास्ट्रक्शर जो आदुनिक भारत की पहचान बने तीसरा पिलर हमारी सिस्ट्रिम एक ऐसा सिस्ट्रम जो बीती सताब्दी की रीती निती नहीं बलकि 21 सदी के सपनों को साखार करने वाली टेकनोलोजी ड्रिवन व्यवस्ताओं पर आधारित हो चौधा पिलर हमारी डेमोग्राफी दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी में हमारी वाइब्रन डेमोग्राफी हमारी ताकत है आत्म निर्भर भारत के लिए हमारी उर्जा का स्रोध है पांचवा पिलर डिमांड हमारी अर्थे बवस्ता में डिमांड और सप्लाई चेन का जो चक्र है जो ताकत है उसे पूरी क्षमता से इस्तेमाल किये जाने की जरुरत है देश में डिमांड बढ़ाने के लिए डिमांड को पूरा करने के लिए हमारी सप्लाई चेन के हर स्टेक होल्डर का ससक्र होना जरूरी है हमारी सप्लाई चेन हमारी आपूर्ती की उस ववस्ता को हम मजबूत करेंगे जिसमें मेरे देश की मिट्टी की महक हो हमारे मद्दुरों के पसीने की खुश्बू हो साथियों कोरोना संकड का सामना करते हुए नए संकल्प के साथ मैं आज एक विशेश आर्थिक पैकेज की गोश्णा कर रहा हूँ यह आर्थिक पैकेज आत्म निर्भर भारत भ्यान की आत्म निर्भर भारत भ्यान की एहम कड़ी के तौर पर काम करेगा साथियों हाल में सरकार ने कोरोना संकड से जुड़ी जो आर्थिक गोश्णाय की थी जो रिजर्व बैंक के फैंसले थे और आज जिस आर्थिक पैकेज का एलान हो रहा है उसे जोड़ दें तो ये करीब करीब बीस लाग करोड रुपिय का है बीस लाग करोड रुपिय का है ये पैकेज भारत की जिडिपी का करीब करीब दस प्रतिशत है इन सब के जरिये देश के विबिन वर्गों को आर्थिक ववस्था की कडियों को बीस लाग करोड रुपिय का संबल मिलेगा सपोर्ट मिलेगा बीस लाग करोड रुपिय का एक पैकेज दो हजार बीस में देश की विकास यात्रा को ट्वेंटी लाग्स ट्वेंटी ट्वेंटी में आत्म निर्भर भारत भ्यान को एक नई गती देगा आत्म निर्भर भारत के संकल्प को सिद्ध करने के लिए इस पैकेज में लेंड लेबर लिक्विडिटी और लॉज सभी पर बल दिया गया है ये आर्थिक पैकेज हमारे कुटिर उद्ध्योक गरह उद्ध्योक हमारे लगू मंजोले उद्ध्योक हमारे MSME के लिए हैं जो करोडों लोगों की आजिविका का साधन है जो आत्म निर्भर भारत के हमारे संकल्प का मजबूत आधार है ये आर्थिक पैकेज देश के उस स्रमिक के लिए है देश के उस किसान के लिए है जो हर सिती हर मौसम में देश वास्यों के लिए दिन रात परिश्णम कर रहा है ये आर्थिक पैकेज हमारे देश के मद्यम बर्क के लिए है जो इमानदारी से टेक्ष देता है देश के विकास में अपना योगदान देता है ये आर्थिक पैकेज भारत ये उद्योग जगत के लिए हैं जो भारत के आर्थिक सामर्थ को बुलंदी देने के लिए संकल्पित है कल्षे शुरू करके आने वाले कुछ दिनों तक वित्तमंत्री जी द्वारा आपको आत्म निर्भर भारत अभ्यान से प्रेरित इस आर्थिक पैकेज की विस्तार से जानकारी दी जाएगे साथियों आत्म निर्भर भारत बनाने के लिए बोल्ड रिफॉर्म्स की प्रतिविद्धता के साथ अब देश का आगे बढ़ना अनिवारिया है आपने भी अनुभव किया है कि बीते च्छे वर्षों में जो रिफॉर्म्स हुए उनके कारण आज संकट के इस समय भारत की विवस्ताएं अधिक सक्षम अधिक समर्थ नजर आई है वर्ना कौन सोच सकता था कि भारत सरकार जो पैसे भेजेगी वो पूरा का पूरा गरीब की जेब में किसान की जेब में पहुँच पाएगा लेकिन यह हुआ वो भी तब हुआ जब तमाम सरकारी दप्तर बंद थे ट्रांस्पोर्ट के साधन बंद थे जन्धमन आधार मोबाइल जे ए एम जैम की त्री सक्ति से जुड़ा सिर्फ एक रिफॉर्म था जिसका असर हमने अभी देखा अब रिफॉर्म्स के उस दाइरे को व्यापक कर रहा है नई उचाई देनी है यह रिफॉर्म्स खेती से जुड़ी पूरी सप्लाई चेन में होंगे ताकि किसान भी ससकत हो और भविश में कोरोना जैसी किसी दूसरे संकट में कृशी पर कम से कम असर हो यह रिफॉर्म्स रेशनल टैक्स सिस्टम सरर और स्पस्ट नियम कानूं उत्तम इंफास्रक्टर समर्त और सक्षम हुमन डिसोर्स इच और मजबूत फाइनांचल सिस्टम के निर्माण के लिए होंगे यह रिफॉर्म्स बिजनेश को प्रोसाइट करेंगे निवेश को आकरशित करेंगे और मेक इन इंडिया के हमारे संकल्प को ससक्त करेंगे साथियों आत्म निर्भरता आत्म बल और आत्म विश्वास से ही संबव है आत्म निर्भरता ग्लोबल सप्लाई चेन में कडीज परधा के लिए भी देश को तयार करती है और आज ये समय की मांग है कि भारत हर्स परधा में जीते ग्लोबल सप्लाई चेन में बड़ी भूमी का निभाए इससे समझते हुए आर्थिक पैकेज में अनेक प्रावधान किये गए है इससे हमारे सभी सेक्टर्स की एफिशन्सी बढ़ेगी और क्वालिटी भी सुनिश्चित होगी साथियों ये संकट इतना बड़ा है कि बड़ी से बड़ी व्यवस्ताएं हिल गई है लेकिन इनी परिश्टितियों में हमने देश ने हमारे गरीब भाई बहनों की संगर्ष शक्ति उनकी संयम सक्ती का भी दर्शन किया है खास कर हमारे जो रेडी वाले भाई बहने हैं तेला लगाने वाले हैं पट्री पर सामान वेचने वाले हैं जो हमारे स्रमिक साती हैं, जो गरों में काम करने वाले भाई बेहन हैं, उन्होंने इस दोरान बहुत कष्ट जेले हैं, तपच्या किया है, त्याक किया है। ऐसा कौन होगा, जिसने उनकी अनुपस्तिती को महसूस नहीं किया। अब हमारा कर्तब यह हैं, उन्हें ताकत पर बनाने का। उनके आर्ति हितों के लिए कुछ बड़े कदम उठाने का। इसे ध्यान में रखते हुए, गरीब हो, स्रमीक हो, प्रवासी मद्दूर हो, पशुपालक हो, हमारे मचवारे साती हो, संगटिक छेत्र से हो या संगटिक छेत्र से। हर तपके के लिए आर्तिक पैकेज में कुछ महतोपूर्ण फैसलों का एलान किया जाएगा। साथियो, कोरोना संगट में हमें लोकल मैनुफैक्चरिंग, लोकल मार्केट, लोकल सप्लाइचेन, इसका भी महतोप बराबर समझा दिया है। संगट के समय में लोकल ने ही हमारी डिमान पूरी की है, हमें इस लोकल ने ही बचाया है। लोकल सिर्फ जरूरत नहीं, बलकि हम सब की जिम्मेदारी है। समय ने हमें सिखाया है कि लोकल को हमें अपना जीवन मंत्र बनाना ही होगा। आपको आज जो ग्लोबल ब्रैंट्स लगते हैं, वो भी कभी ऐसे ही बिलकुल लोकल थे। लेकिन जब वहां के लोगों ने उनका इस्तेमाल शुरू किया, उनका प्रचार शुरू किया, उनकी ब्राणिंग की, उन पर गर्व किया, तो वो प्रोडक्स लोकल से ग्लोबल बन गए है। वो प्रोडक्स लोकल से ग्लोबल बन गए। इसलिए आज से हर भारतवासी को अपने लोकल के लिए वोकल बनना है। लोकल के लिए वोकल बनना है। न सिर्फ लोकल प्रोडक्स खरिदने हैं, बल्कि उनका घर्व से प्रचार भी करना है। मुझे पुरा विश्वास है कि हमारा देश ऐसा कर सकता है। आपके प्रयास होने तो हर बार आपके प्रती मेरी स्रद्धा को और बढ़ाया है। मैं गर्व के साथ एक बात महसूस करता हूँ, याद करता हूँ, जब मैंने आपसे देश से खादी खरिदने का आगरे किया था, ये भी कहा था कि देश के हैंडलूम वर्कर्स को सपोर्ट करें। आप देखिए, बहुत ही कम समय में खादी और हैंडलूम दोनों को ही डिमांड और विक्री रिकॉर्ड्स तर पर पहुँच गई। इतना ही नहीं, उसे आपने बड़ा ब्रांड भी बना दिया। बहुत छोटा सा प्रयास्ता, लेकिन परणाम मिला, बहुत अच्छा परणाम मिला। साथियों, सभी एक्सपर्स बताते हैं, साइन्टिस्ट बताते हैं, कि कोरोना लंबे समय तक हमारे जीवन का हिस्सा बना रहेगा। लेकिन साथ ही, हम ऐसा भी नहीं होने दे सकते, कि हमारी जिंदगी सिर्फ और सिर्फ कोरोना की इर्दगिर्द ही सिमट कर रह जाए। हम मास्क पहनेंगे, दोगजदूरी का पालन करेंगे, लेकिन अपने लक्षों को दूर नहीं होने देंगे। इसलिए लोगडाउन का चौथा चरान, लोगडाउन फोर, पूरी तरह नए रंग रूप वाला होगा, नए नियमों वाला होगा। राज्यों से हमें जो सुझाओं मिल रहे हैं, उनके आधार पर लोगडाउन फोर, इससे जुड़ी जानकारी भी आपको अठारा मैसे पहले दी जाएगी। मुझे पूरा भरोसा है कि नियमों का पालन करते विये हैं, हम कोरोना से लड़ेंगे भी और आगे भी बढ़ेंगे। साथियों, हमारे यहां कहा गया है सर्वम आत्म वशम सुखम, अर्थात जो हमारे वश में हैं, जो हमारे नियंत्रण में हैं, वही सूख है। आत्म निर्भरता हमें सूख और संतोष देने के साथ साथ ससक्त भी करती है। 21 सदी भारत की सदी बनाने का हमारा दाइत्व, आत्म निर्भर भारत के प्रण से ही पुरा होगा। इस दाइत्व को 130 करोड देशवासों की प्राण सक्ति से ही उर्जा मिलेगी। आत्म निर्भर भारत का ये यूग, हम भारत वासी के लिए नूतन प्रण भी होगा, नूतन पर्व भी होगा। अब एक नई प्राण शक्ति, नई संकल्प सक्ति उसे लेकर के हमें आगे बढ़ना है। जब आचार, विचार, कर्तव भाव से सराबोर हो, कर्मडता की पराकाष्टा हो, कौशल्य की पूजी हो, तो आत्म निर्भर भारत बनने से कौन रोक सकता है। हम भारत को आत्म निर्भर भारत बना सकते हैं, हम भारत को आत्म निर्भर बना कर रहेंगे। इस संकल्प के साथ, इस विश्वास के साथ, मैं आपको बहुत-बहुत शुपकामनाई देता हूँ। आप अपने स्वास्थ का, अपने परिवार, अपने करीबियों का जरूर ध्यान रखिए। बहुत-बहुत धन्यवाद।